पद्म भूशन, पद्म विभूशन, पंजाब रद्ब एवॉर्ड ऐसे पुरुसकारों की लिस्ट लंबी है जिनसे मशूर लेखक खुश्वन सिंग नवादे गए पहले वकालत, फिर सरकारी नौकरी, फिर पत्रकारिता और उसके बाद लेखन खुश्वन सिंग ने जीवन में काफी कुछ किया, पर पहचान मिली लेखन से वो भी बोल्ड कंटेंट वाले साहत लिखने पर, उस दौर में जो बातें खुल कर कहने से परहेस किया जाता था उन्हें दिल खोल कर अपने किताबों में लिखते थे खुश्वन्त, उस वक्त भी अक्सर अपने किताबों को लेकर विवादों में रहे अब अचानक खुश्वंत का जिक्र इसलिए क्योंकि उनकी एक किताब को अश्नील करार देकर रेलवे स्टेशन से हटवा दिया गया है मामला है भूपाल रेलवे स्टेशन का जहां इरिक्षन के लिए पहुँचे रेल बोर्ड यात्वी सेवा समिति के अध्यक्ष रमेश चेंडर रत्म बुक स्टॉल पर खुश्वं सिंग की किताब वुमिन, सेक्स, लव और लश को देखकर बिफर गये और तुरंत किताब स्टॉल से हटाने के निर्देश दे दिये साथ ही चेतावनी भी दी कि इस तरह के अश्वील साहित के बुक स्टॉल पर न बिखने दिये जाए वैसे तो ये सब जानते हैं कि रेलवे की बुक स्टॉल्स पर क्राइम की सस्ती नौवल से लेकर कई तरह की किताबे मिलती हैं फिर गुस्ता खुश्वन सिंग की किताब पर ही क्यों आया ये समझ से परे है